बश्रीमत भगवत कता के लिए 16-22 दिसमर को कैसर चार महराज अहमदाबाद पहुंचे अयुद्या में स्रीमत भगवत कता साथ दिन तक चले गा और इसमें भगवत स्री खुर्प, लिला प्रसंग, नंद महुद्व, गोवडन पूजा, राम लिला, कंसवंद, एतिहासिक बीवास, सूदामा जैसी कई घटनाओं की साथ धर्मिक कारकर्मों का आयोजन किया जाएगा इसमाज में जिस प्रकार का एक भयावे का बातावरा है प्राणी मात्र के अंतस्त में आज जिस प्रकार से एक शंका विद्यमान है प्रेम और स्वहार्द का अभाव है शीमत भागवर जीव मात्र के हर्दय में प्रेम और स्वाहर्द की संस्थापना का स्वाद्ध आज सर्वत्र प्राणियों में प्रेम विद्यमान रहे, स्वाहर्द विद्यमान रहे, हशान्ती-शान्ती में परवर्तित हो और व्यक्ति अपने जीवन के कर्टविका अनुपालन, प्रतिपालन कर सके समाज को सही दिशा दे सके क्योंकि जब तक समाज को दिशा सही नहीं मिलेगी तब तक दसा नहीं सुद्खेगी आज राषट को दिशा और दसा दोनों की आवस्चे का है आज समग्र राष्ट उस स्थान पर खड़ा है जहां प्राणी मात्र सब कुछ समझने के बाद भी कहीं न कहीं अज्ञानता से युक्त है और वो अज्ञानता अज्ञान के रूप में परवर्तित कराने का श्रे शीमद भागवत शास्त्र और पुरानों को है इसलिए समय समय पर ये धार्मित आयोजन किये जाते हैं और इसी शंखला में तथा के आयोजग प्रफुल भाई ने ये जो आयोजन किया है ये समाज के कल्यान के उद्देश्य से आयोजन किया गया है नकिवल भ्यक्तिकत हितों के लिए ये आयोजन नहीं